हेलो डोसुटेटेटेट मेरोस में आप लोका स्वागते और दोस्तों फाइनली आज रियल मी ने इंडिया में अपने रियल मी 5 और रियल मी 5 प्रो को जो वो लॉंच करतीया है मतलब उन्होंने फिर से एक बार धमागा करतीया है वैसे Realme 5 की unboxing मैं आपको कल सुबह 11 बजे के असपास दूँगा लेकिन आज मैं आपको Realme 5 Pro की unboxing देने वाला हूँ ये वैसे आपको इंडिया में दो colors में मिलते एक Crystal Green ने जो नया color है उन्होंने इंटिड्यूस किया है और एक आपको blue color भी इसमें देखने को मिलेगा उसके लाब फ्यूचर में बहुत colors आएगे मैं आपको अभी से इसके बारे में बता रहा हूँ और साथ में दोस्तों ये आपको तीन अलगलिक variants में मिलता है 464, 664 और एक 8128 जो हमारे पास यहाँ पर आया हुआ है और जो price होगी जो भी कुछ होगा मैं आपको description comment के अंदर update कर दूँगा कुईकि हमने obviously launch से पहले बनाया तो मुझे नहीं पता लेगी expectation तो यहीं दोस्तों कि 10 से 15,000 की बीच में ही आपको ये phone मिलेगा वैसे quad camera से है इसमें जो मैं बहुत excited उसको test करने के लिए ये वीडियो आप देखते लिए दोस्तों मैं इस वीडियो में आप लोगको realme 5 pro की सारी जानकर यहाँ पर दे रहता हूँ तो box लिए कि दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का मिलता है finally यहाँ पर उनोंने अभी अपने typical design वाले box को छोड़ दिया है जो realme 3, 3 pro अगरे में मिल रहा था अब आपको यहाँ पर एक नए तरीके का box मिल रहा है देखेंगे सामने realme 5 pro लिका है नीचे wook flash charge version 3 और 48 megapixel quad camera और यहाँ पर आप देखेंगे सामने phone की design दी गई है पीछे की दरफ देखेंगे यहाँ पर आपको कुछ और information दी गई है और वैसे हमारे पास जो color है वो नया color है crystal green इसमें आपको वैसे एक और crystal blue मी मिलेगा और जो variant हमारे पास है वो 8GB RAM, 128GB बाला यह सबसे higher variant है जिसे की मैं आपसे बताया था यहाँ पर दोस्तों box को open करते उससे पहले मा आपको फड़ावट से इसकी technical specifications दे रहता हूँ यहाँ पर दोस्तों आपको 6.3 inch की full HD plus की एक water drop notch वाली जो वो display मिलती है अब वैसे realme इसको mini drop बोलता है कुछ नहा नाम यहाँ पर दिया गया है हाले की same display जो आपको realme 3 pro में मिल रहे थी लेकिन यहाँ पर आपको इसमें Gorilla Glass 3 की production मिलती है जबकि realme 3 pro में आपको Gorilla Glass 5 की production मिल रहे थी उसके अलावा दोस्तों यह जो display बहुत ही अच्छा है आपको video quality की बात करूँ या gaming की बात करूँ तो आपको जो experience होगा वो वैसे आपको यहाँ पर काफी बढ़िया देखने को मिलेगा उसके अलावा दोस्तों आपको Qualcomm Snapdragon 712 वाला processor मिल रहा है यह जो processor ही यह 710 से थोड़ा आप इसको बेटर बोल सकते है 2.3 GHz के उपर अपर Arduino 616 वाला आपको GPU मिलता है अब यहाँ पर जो performance आपको मिलती ही वो काफी बढ़िया है Android score भी काफी अच्छा निकल कर आया तो आप इसमें अगर PUBG खेलो HD में या Asphalt 9 या कोई भी high graphics अगर आप गेम इसमें पर थो करेगे यह उसको आसानी से handle कर लेगा उसके अलावा दोस्तोस phone का main highlighting feature इसका quad camera आपको rear के अंदर 48MP का primary camera मिलता है Sony IMX586 sensor के साथ में F1.7 का आपको aperture मिलता है 4 की video आप शूट कर सकते है आपको वैसे Full HD में इस बार EIS भी out of the box मिलता है उसके लाब आपको night scape मिलता है बहुत सारे features मिलते है साथ में आपको 8MP का ultra wide sensor मिलता है 2MP का depth sensor भी है और आपको finally 2MP का macro sensor भी यहाँ पर मिलता है मतलब अगर आपको macro shots लेने तो वो भी आप यहाँ पर जो ले सकते है उसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर 16MP की selfie मिलती है Sony IMX471 वाल आपको sensor मिलता है F2.0 का aperture ported beauty आपको यहाँ पर भी मिलता है तो selfie भी मैंसे आपको यहाँ पर काफी अच्छी मिलती है आपको यहाँ पर 4000 IMG की बैटरी मिल जाती है और आपको box में 20W का VOOC version 3 वाला जो वो charger भी जो प्रोवाइड के गया है अगर आप चाहें तो आप अपने phone को यहाँ पर fast charge भी कर सकते है तो यह है दोस्तों के कुछ complete specs फटावर से वैसे मैंने box ओपन कर दिया था आप देखेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पर कुछ back case यहाँ पर मिल रहा है यह crystal green है जो आपको कुछ इस तरीके का diamond effect के साथ में मिलता है बहुत ही बड़िया लगता है दोस्तों glossy back के curved edges आपको यहाँ पर मिलते है लेकिन यह इस बार भी आपको polycarbonate back मिलता है यहाँ पर आपको कोई glass back नहीं मिल रहा है वैसे इसको side में रखते है देखते है box में आपको यहाँ पर क्या कुछ खास मिलता है तो thankfully realme 3 pro में आपको micro USB मिल रहा था लेकिन आप यहाँ पर आपको USB type C port मिलता है और आप देखेंगे यह आपको type C cable मिलता है माइक होल, type C port और आपको speaker आउटन मिलता है लेफ सेट में आप देखेंगे आपको यहाँ पर volume up and down की की मिलती है उपर आपको SIM tray मिलता है जहाँ पर आप लोगको dedicated microSD cut का slot भी हाँ आपको देखने को मिलता है और इसमें realme OS भी आपको बहुत जिल्दी future में भी लेका लेकिन एक चीज़ अगर आप देखते है दोस्तों तो यहाँ पर उन्होंने UI में थोड़ी को changes करी आप देखेंगे notification panel उन्होंने यहाँ पर change किया है मैंने set किया था फिस आपको बता तो टच करते और आप देखेंगे open जाता है तो बहुत ही fast आपको fingerprint scanner और face unlock वगरा यहाँ पर मिल जाता है उसके लाबा जो storage को जो support है दोस्तों वो आपको UFS 2.1 वाला मिलता है और साथ में दोस्तों आपको यहाँ पर LPDDR 4X वाली RAM का भी support मिलता है वैसे आपको यहाँ पर P2Y coating भी मिलती है मतलब यह splash resistant है अगर आपको कोई पानी की छीटे वगरा उड़ते है तो यह उसको भी कुछ हद तक protect करेगा तो यह सारे जो additional features सिर्फ दोस्तों वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते है अब यहाँ पर दोस्तों finally मैं बात करता इसके camera की जो आप देख सकते interface आपको कुछ इस तरह के मिलता है ऊपर देखेंगे wide angle का option chroma boost और HDR वगरे की सारे चीज़े दी गई है और नीचे यहाँ पर typical आपको color OS6 वाले features मिल रहे है और यहाँ पर एक छोटा सा menu जहाँ पर आप देखेंगे आपको 48MP की shot लेना है ultra macro ले और इसमें मुझे एक चीज़ इसकी यह अच्छी लगी कि इसको जो edge detection है rear का portrait वो बहुत ही कमाल का है detail पर अच्छी मिलती है और edge detection भी आपको मिलता है बहुत ही बढ़िया मिलता है आपको यहाँ पर macro shots भी मिलते है तो अच्छे कासे आप macro shots लेना है तो आप ले सकते हैं सा selfie मिलती है, selfie भी आपको वैसे काफी बढ़िया मिलती है, selfie में भी आप देखेंगे edge detection आपको वैसे काफी अच्छा मिल जाता है तो उसका भी आप अच्छे से फायदा उड़ा सकते है वैसे इतना मुझे पता चला है कि future में selfie में भी वो लोग nightscape वाला update पुश करने वाले जी हाँ, selfie में आपको nightscape मिलेगा, ऐसा जब मैंने meeting में गया तो उनने मुझे बताया ता आप देखते हैं कि वो आता है या नहीं आता है, overall दोस्तों यह है Realme 5 Pro, वैसे आपको कैसा लगा है आप मुझे जरू से comment करके बता सकते हैं, जो भी price वगर है कि details होगी, variants होगे, वैसे हम आपको सारे description और comment करने दे दूँगा, तो आप वहाँ पर जा की देख सकते हैं, मैं बहुत सारे videos बनाओंगा, काफी सारे comparisons भी होगे, वैसे आप क्या चाते हैं, वो मुझे आप जरू से comment करके बता सकते हैं, वीडियो पसना है कि दोस्तों तो like करना, मिलते हैं आप से अग कि स्कीप स्मालिव